नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shak Samvat 1945, Vikram Samvat 2080। आज माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि और दिन बुधवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 14 फरवरी सन 2024। आज यानी 14 फरवरी को बसंत पंचमी और सरस्वती पूजा भी मनाई जाएगी। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। Hisar army school jobs update. Army public school Hisar में आई विभिन्न पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। एम्स में अब नहीं चलेगा नगद भुगतान, कैशलेस होगा पूरा सिस्टम, ऐसे मिलेगा स्मार्ट कार्ड। हरियाणा पुलिस में कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन हुआ जारी, 6000 वैकेंसी, बारहवीं पास करें अप्लाई। हरियाणा में सरकार की सभी योजनाओं और सेवाओं के लिए जन सहायक मोबाइल ऐप लॉन्च हुआ, इस तरह करें रजिस्ट्रेशन। किसानों ने प्रदर्शन रोका, आज फिर दिल्ली जाएंगे। शंभू और खनौरी बॉर्डर पर झड़प, हरियाणा के सात जिलों में 15 फरवरी तक इंटरनेट बैन। सरकारी नौकरी अपडेट। रेलवे में पाँच हजार छह सौ छियानवे पदों पर भर्ती, लास्ट डेट 19 फरवरी, दसवीं पास को मौका, सैलरी साठ हजार से ज्यादा। सोनिया गांधी राजस्थान से राज्यसभा के लिए नामांकन भरेंगी। राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा छोड़कर दिल्ली पहुंचे, नामांकन भरने साथ जाएंगे। राहुल गांधी न्याय यात्रा छोड़कर दिल्ली रवाना हुए, आंदोलन कर रहे किसानों से मिल सकते हैं। छत्तीसगढ़ में एमएसपी गारंटी का वादा किया, अंबिकापुर में कहा सरकार बनते ही इसे लागू करेंगे। सरकारी नौकरी अपडेट। एसएससी जेई एग्जाम के लिए नोटिफिकेशन उनतीस फरवरी को जारी होगा, सौ रुपये फीस तो वहीं एक लाख से ज्यादा सैलरी। पेटीएम क्यूआर कोड्स हमेशा की तरह काम करते रहेंगे, कंपनी ने कहा। साउंड बॉक्स, कार्ड मशीन जैसे पेमेंट डिवाइसेज भी चालू रहेंगे, ऑप्शन तलाशने की आवश्यकता नहीं है। और यूएई पहुंचे PM Modi, guard of honour से स्वागत, कहा लगता है अपने घर आया हूं। राष्ट्रपति अल नाहयान के साथ यूपीआई लॉन्च किया। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा का मौसम लगातार परिवर्तनशील बना हुआ है। पिछले कुछ दिनों से अच्छी धूप हुई, अब मौसम का मिजाज बदलने की वजह से फिर से अल सुबह कोहरे का असर हरियाणा के कई जिलों में देखने को मिला है। फिलहाल मौसम बदलने का मुख्य कारण पश्चिमी विक्षोभ को बताया जा रहा है। इसी बीच मौसम वैज्ञानिकों ने उम्मीद जताई है कि आने वाले दिनों में मौसम साफ रहेगा। फिलहाल वैज्ञानिकों ने मौसम को गेहूं की फसल के लिए अच्छा बताया है। आर्मी पब्लिक स्कूल हिसार में विभिन्न पदों पर भर्ती की जा रही है। आपको बता दें कि इन पदों के लिए महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। यह भर्ती एडहॉक आधार पर की जा रही है। आवेदन करने की आखिरी तारीख 17 फरवरी 2024 है। बस ड्राइवर के पदों के लिए आवेदक के पास भारी वाहन लाइसेंस व 10 वर्ष का अनुभव होना चाहिए व साथ में आर्मी से भूतपूर्व सैनिक होना चाहिए। दसवीं पास को वरीयता दी जाएगी। लैब अटेंडेंट के पदों के लिए आवेदक विज्ञान विषय सहित बारहवीं पास होना चाहिए तथा उसे कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। वहीं लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए स्नातक व कंप्यूटर व लेखा कार्य का ज्ञान अथवा भूतपूर्व सैनिक तथा 10 वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। वहीं कंप्यूटर लैब टेक्नीशियन के लिए बारहवीं पास व कंप्यूटर व हार्डवेयर का डिप्लोमा या फिर डिग्री व नेटवर्किंग व अन्य संबंधित ज्ञान होना चाहिए। नर्स के पदों के लिए बारहवीं पास होनी चाहिए उम्मीदवार तथा नर्सिंग में डिप्लोमा यानी जीएनएम या फिर बीएससी नर्सिंग से होनी चाहिए। सभी उम्मीदवारों को फीस का भुगतान बैंक ड्राफ्ट के जरिए करना होगा। सौ रुपए का bank draft army public school Hisar के पक्ष में दे होना चाहिए। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष के बीच बताई गई है। अनुभवी आवेदकों व भूतपूर्व सैनिकों के लिए अधिकतम आयु सीमा सत्तावन वर्ष रहेगी।
हरियाणा के सरकारी स्कूलों में बच्चों की बोर्ड परीक्षाओं में अब ज्यादा समय नहीं बचा है, लेकिन अभी तक शिक्षा विभाग ने ई अधिगम योजना के तहत कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों से टैबलेट वापस जमा करने को लेकर एसओपी जारी नहीं की है, जबकि पिछले साल विभाग ने इस समय तक एसओपी जारी करके टैबलेट वापस लेना शुरू कर दिए थे। पता चला है कि विभाग इस संबंध में जल्दी एसओपी जारी करने को लेकर बैठक आयोजित करेगा ताकि बच्चों से टैबलेट वापस लिए जा सके। बता दें कि शिक्षा विभाग द्वारा ई अधिगम के तहत दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों को टैबलेट और डाटा सिम वितरित किए गए हैं। यह वितरण लाइब्रेरी के माध्यम से किया गया है। इसके अनुसार टैबलेट स्कूल की संपत्ति है, इसलिए विद्यार्थी द्वारा स्कूल छोड़ने या बदलने की अवस्था में वह टैबलेट लाइब्रेरी को लौटाना होता है। हरियाणा पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए एक बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। लंबे समय से उम्मीदवार पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे थे। भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अधिसूचना के अनुसार हरियाणा पुलिस में 6000 कांस्टेबल की भर्ती की जाएगी। इन 6000 सिपाहियों में 5000 पद पुरुष कांस्टेबल के लिए जारी किए गए हैं, जबकि 1000 पद महिला कांस्टेबल के लिए होंगे। पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया बीस फरवरी से शुरू होने जा रही है। आवेदन करने की आखिरी तारीख इक्कीस मार्च दो हजार चौबीस रहेगी। सरकार की तरफ से पुलिस भर्ती में तीन साल की छूट भी दी गई है। हरियाणा एसएससी के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि पुरुष सिपाही के लिए जनरल के 1800, एससी के 900 पद, बीसीए के 700, बीसीबी के 400, ईडब्ल्यूएस के 500, ईएसएम जनरल के 350, ईएसएम एससी के 100, ईएसएम बीसीए के 100, ईएसएम बीसीबी के 150 पद हैं, जबकि महिला सिपाही के जनरल के 360, एससी के 108, बीसीए के 140, बीसीबी के 80, ईडब्ल्यूएस के 100 व ईएसएम जनरल के 70, ईएसएम एससी के 20, ईएसएम बीसीए के 20, ईएसएम बीसीबी के 30 पद शामिल किए गए हैं। उन्होंने बताया कि इन पदों के लिए ग्रुप सी के सभी पास उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। नॉलेज टेस्ट के लिए चौरानवे दशमलव पांच फीसदी वेटेज होगी, जबकि एनसीसी के तीन सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों की ढाई फीसदी वेटेज होगी। किसान नेता जगजीत डल्लेवाल ने कहा कि केंद्र ने एक भी मांग नहीं मानी है। जब तक मुद्दे हल नहीं होंगे तब तक आंदोलन चलता रहेगा। आज फिर दिल्ली के लिए कूच करेंगे। कल शाम होने की वजह से आंदोलन रोक दिया गया था। इससे पहले मंगलवार तेरह फरवरी को किसानों के दिल्ली चलो मार्च को दिल्ली के आसपास के बॉर्डर पर रोकने के चाक चौबंद इंतजाम किए गए थे। पंजाब हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर बैरिकेडिंग तोड़ने की कोशिश की गई तो पुलिस ने ड्रोन से आंसू गैस के गोले छोड़े। हरियाणा में कई जगहों पर किसानों ने बैरिकेड्स हटा दिए। हरियाणा के सात और राजस्थान के तीन जिलों में इंटरनेट बंद है। पंद्रह जिलों में धारा एक सौ चौवालीस लागू है। हरियाणा और दिल्ली का सिंघू टीकरी बॉर्डर, यूपी से जुड़ा गाजीपुर बॉर्डर सील है। दिल्ली में भी कड़ी बैरिकेडिंग की गई है। यहाँ एक महीने के लिए धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी गई है। Kisan Andolan के चलते हिमाचल प्रदेश से फिलहाल कोई भी बस अभी दिल्ली नहीं जाएगी। पंजाब से किसान ट्रैक्टर ट्रॉलियां लेकर दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। उन्हें शंभू बॉर्डर पर रोक दिया गया है, लेकिन वह आगे जाने के लिए अड़े हुए हैं। इसमें करीब पच्चीस सौ ट्रैक्टर ट्रॉलियां हैं। अधिकतर ट्रैक्टरों में दो दो ट्रॉलियां लगाई गई हैं। ये पूरी प्लानिंग एक या दो दिन की नहीं है, बल्कि दो महीने से किसान इसकी तैयारी कर रहे थे। किसानों के मुताबिक आठ सौ ट्रॉलियों में राशन के साथ उसे पकाने के लिए लकड़ी भर रखी है, तो वहीं छह महीने तक राशन साथ में लेकर चले हैं। कई ट्रॉलियों में सोने तक का प्रबंध भी किया गया है, उनमें गद्दे बिछाए गए हैं।
जगजीत डल्लेवाल ने कहा कि हमने केंद्रीय मंत्रियों को कहा कि जब आप एमएसपी का ऐलान करते हो तो उस पर खरीद की गारंटी के कानून का ऐलान कर दो। कर्ज माफी के लिए कहा तो वह कमेटी की बात कहने लगे। लखीमपुर खीरी को केंद्रीय मंत्रियों ने गंभीर माना, लेकिन केंद्रीय मंत्री अजय टेनी को निकालने की बात पर चुप हो गए। किसान नेता सरवण सिंह पंधेर ने कहा कि पुलिस के हमले में तकरीबन साठ किसान घायल हो चुके हैं। किसानों ने फिर भी सब्र से काम लिया है। सरकार हमारे आंदोलन को भड़काने की कोशिश कर रही है। जगजीत डल्लेवाल ने कहा कि केंद्र ने एक भी मांग नहीं मानी है। जब तक मुद्दे हल नहीं होंगे तब तक आंदोलन चलता रहेगा। केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि केंद्रीय मंत्री रात तक किसानों से वार्ता के लिए बैठे रहे। सरकार हर वक्त चर्चा के लिए तैयार है। चर्चा में नए मुद्दे जुड़ते चले जाएंगे तो उनका एकदम से हल नहीं किया जा सकता। पंजाब हरियाणा के किसानों के दिल्ली जाने से रोकने और प्रदर्शन के खिलाफ दायर दो याचिकाओं पर पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान हाईकोर्ट ने कहा कि मौलिक अधिकारों में संतुलन होना चाहिए। किसानों और आम लोगों के लिए अपने अधिकार हैं। सरकारों को इस मामले को सौहार्दपूर्ण ढंग से निपटाना चाहिए। सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने हरियाणा सरकार से पूछा कि उन्होंने किसानों का रास्ता क्यों रोका, वे सिर्फ अपने रास्ते से गुजर रहे हैं। इस पर हरियाणा सरकार ने कहा कि किसानों ने प्रदर्शन के लिए दिल्ली सरकार से परमिशन नहीं ली है। मामले की अगली सुनवाई पंद्रह फरवरी को होगी। किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि सरकार पंजाब के किसानों की बात, वरना न हमसे ये किसान दूर हैं और न दिल्ली। संयुक्त किसान मोर्चा यानी कि एसकेएम 16 फरवरी को भारत बंद करेगा। अगर इनके साथ छेड़खानी हुई तो फिर हम भी आएंगे। सरकार सिर्फ बात न करे बल्कि समाधान भी निकाले। हरियाणा के मनोहर सरकार ने आमजन को राहत पहुंचाने के उद्देश्य से एक और नई पहल की शुरुआत की है। प्रदेश सरकार ने सभी सेवाओं और सूचनाओं को अब तक एक ही एप्लीकेशन के माध्यम से मोबाइल पर उपलब्ध करवाने का बड़ा फैसला लिया है और इसके लिए जनसहायक हेल्प मी ऐप को विधिवत रूप से लॉन्च कर दिया गया है। इस ऐप के माध्यम से सभी सरकारी सेवाएं और सूचनाएं आप घर बैठकर देख सकेंगे। इस ऐप का इस्तेमाल करने के लिए आमजन को मोबाइल नंबर या फिर परिवार पहचान पत्र द्वारा रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। इसके अलावा डायल एक सौ बारह आपातकालीन सेवाएं, सौ नंबर पर पुलिस, एक सौ आठ एम्बुलेंस, एक सौ एक अग्निशमन, एक सौ चार स्वास्थ्य, एक हजार इक्यानवे महिला हेल्पलाइन, एक हजार अठानवे बाल हेल्पलाइन व एक हजार पिचहत्तर कोविड नाइन्टीन हेल्पलाइन सहित अन्य सेवाओं के रूप में निविदाएं, बिल भुगतान, यात्रा, नौकरियां, खेल, आधारभूत संरचना व कौशल विकास और सरल सेवाएं इस ऐप पर उपलब्ध रहेंगी। विभागवार सेवाएं, यूजर सेवाएं व जन शिकायत एवं आरटीआई की सेवाएं व सूचनाएं भी जन सहायक ऐप पर उपलब्ध होंगी। इसके साथ ही ऐप पर कैलेंडर व कार्यक्रम, सरकार की घोषणाओं सहित सरकारी दूरभाष निर्देशिका भी मौजूद है। ऐप की मदद से राज्य के नागरिकों को सूखा राशन वितरण, बना बनाया भोजन, डॉक्टर, पढ़ाई, कहीं पर भी जाने आने के लिए पास, वित्तीय मदद, सिलेंडर, एम्बुलेंस सहित अन्य विभिन्न सुविधाएं उपलब्ध करवाने का विकल्प दिया गया है। जन सहायक हेल्प मी ऐप को आप एंड्रॉइड मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। हरियाणा के रेवाड़ी जिले के गांव माजरा में प्रस्तावित All India Institute of Medical Science यानी एम्स निर्माण को लेकर तैयारियों ने जोर पकड़ लिया है। देश के इस बाईसवें एम्स का शिलान्यास करने 16 फरवरी को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी माजरा पहुंचेंगे, जहां वो एक बड़ी जनसभा को संबोधित करते हुए लोकसभा चुनाव का शंखनाद भी करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली को देखते हुए विशाल पंडाल बनाया जा रहा है। इस रैली में हरियाणा ही नहीं आसपास के क्षेत्रों से भी लोगों के पहुंचने की संभावना है। तो इकहत्तर एकड़ में दस पार्किंग स्थल तो वहीं चार एकड़ में तीन हेलीपैड बनाए जा रहे हैं। इन दोनों ही कामों के लिए नवासी एकड़ फसल पर ट्रैक्टर चलाकर जमीन को साफ किया जा रहा है। अभी तक एम्स साइट पर चारदीवारी का निर्माण कार्य चल रहा था, लेकिन शिलान्यास की तारीख की घोषणा होने के बाद कार्यक्रम में वीआईपी एंट्री के लिए रेवाड़ी जैसलमेर एनएच इलेवन से कनेक्टिविटी के लिए स्टेज तक करीब डेढ़ किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण भी किया जा रहा है। वहीं हेलीपैड से लेकर स्टेज तक भी सड़क मार्ग का निर्माण हो रहा है, जो कि विशेष तौर से प्रधानमंत्री के आवागमन के लिए रिजर्व रहेंगे। इसके अलावा पार्किंग व हेलीपैड के लिए जिन किसानों की फसलों पर ट्रैक्टर चलाया गया है, उन्हें प्रति एकड़ साठ हजार रुपये मुआवजा राशि दी जाएगी। किसानों के आंदोलन को देखते हुए हरियाणा के सात जिलों में 15 फरवरी तक यानी कल तक इंटरनेट सेवाएं बंद रहेंगी। अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, जींद, हिसार, फतेहाबाद और सिरसा में इंटरनेट सेवा बंद रहेगी। यह फैसला हरियाणा सरकार ने लिया है। फैसला लेने का मुख्य मकसद यह है कि किसी भी प्रकार की समस्या पैदा न हो और सोशल मीडिया पर भ्रमित खबरें न फैलाई जाएं। सरकार का कहना है कि स्थिति सामान्य होने के बाद इंटरनेट सेवाएं फिर से बहाल कर दी जाएंगी। फिलहाल तब तक स्थिति इसी प्रकार की बनी रहेगी। बता दें कि पंजाब और हरियाणा के किसान दिल्ली कूच कर रहे हैं। किसानों का कहना है कि सरकार ने उनकी मांगे अभी तक पूरी नहीं की है, जिस वजह से उन्हें दोबारा से प्रदर्शन करने के लिए मजबूर होना पड़ा है। इसी को देखते हुए हरियाणा सरकार ने इंटरनेट सेवा बंद करने का फैसला किया है। हरियाणा सरकार का कहना है कि बातचीत होनी चाहिए, न कि प्रदर्शन। बातचीत करके मुद्दा हल किया जा सकता है। हरियाणा के विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता द्वारा हरियाणा के आगामी बजट सत्र पर बोलते हुए कहा कि हरियाणा का बजट सत्र 20 फरवरी से शुरू होने जा रहा है। यह बजट सत्र 6 मार्च तक चलेगा। उन्होंने कहा कि बजट सत्र दो चरणों में होगा। 23 फरवरी को हरियाणा के वित्त मंत्री व मुख्यमंत्री हरियाणा मनोहर लाल खट्टर बजट पेश करेंगे और उसके पश्चात बजट पर चर्चा के लिए विधायकों और कमेटी के अंदर पर्याप्त समय दिया जाएगा। जो भी सुझाव या फिर कोई बदलाव चाहते हैं वह दे सकेंगे। हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने कहा कि सोलह फरवरी को रेवाड़ी में बहुत बड़ी रैली को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे और एम्स का शिलान्यास किया जाएगा और इस अवसर पर कई बड़ी परियोजनाओं का उद्घाटन भी किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जो भाषण देश के प्रधानमंत्री रेवाड़ी में देंगे वह विभिन्न जिलों में सीधा प्रसारण दिखाया जाएगा और लोगों को भाषण सुनने का मौका मिलेगा। एम्स में भुगतान को लेकर लोगों को अब परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि दिल्ली मेट्रो के स्मार्ट कार्ड की तर्ज पर एम्स में इलाज के लिए कैशलेस भुगतान के लिए एसबीआई के सहयोग से स्मार्ट कार्ड जारी किया गया है। इसका नाम एसबीआई एम्स स्मार्ट कार्ड दिया गया है। इससे लोगों को काफी लाभ और समय भी बचेगा। बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने एम्स निदेशक डॉक्टर एम श्रीनिवास और बैंक अधिकारियों की मौजूदगी में इसे जारी किया है। अब मरीज इस स्मार्ट कार्ड के जरिए एम्स में इलाज की फीस का कैशलेस भुगतान कर सकेंगे। इससे डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा मिलेगा। साथ ही इस पहल से भ्रष्टाचार पर भी अंकुश लगेगा। यह कार्ड एम्स में भर्ती सभी मरीजों को निःशुल्क यानी फ्री जारी किया जाएगा। मरीज से कोई भी सुरक्षा शुल्क नहीं लिया जाएगा।
किसानों की दिल्ली कूच को देखते हुए चरखी दादरी जिला प्रशासन द्वारा सात ड्यूटी मजिस्ट्रेट नियुक्त किए गए हैं, जो फील्ड में उतरकर स्थिति पर निगरानी रख रहे हैं। इसके अलावा उपायुक्त मनदीप कौर ने मंगलवार दोपहर को दादरी व बाढड़ा एसडीएम को डीएसपी के साथ क्षेत्र का दौरा कर निरीक्षण करने के आदेश जारी किए हैं और दिन में दो बार इसकी रिपोर्ट भी सौंपनी होगी। बता दें कि किसानों की दिल्ली कूच को देखते हुए जिला प्रशासन ने इस पर संज्ञान लेते हुए सोमवार शाम को ही धारा एक लागू कर दी थी। बता दें कि Kisan Andolan का प्रभाव चरखी दादरी जिले में अभी तक देखने को नहीं मिला है। इसके बावजूद एहतियात के तौर पर किसी भी स्थिति से निपटने के लिए व अनहोनी को रोकने के लिए पुलिस प्रशासन सतर्क रहकर निगरानी रख रहा है। रेलवे में सहायक लोको पायलट पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया जारी है। इस भर्ती के लिए कुछ दिनों पहले अधिकतम आयु सीमा में तीन साल तक की छूट की घोषणा की गई है। जिन उम्मीदवारों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है, वे 19 फरवरी के पहले अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीदवारों की आयु 18 वर्ष से लेकर 33 वर्ष के बीच होनी चाहिए। सामान्य और ईडब्ल्यूएस उम्मीदवारों का जन्म दो सात उन्नीस सौ इक्यानवे और एक सात दो हजार छह के बीच होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं पास होनी चाहिए। सैलरी की बात करें तो लेवल दो के अनुसार उन्नीस हजार नौ सौ से लेकर तिरसठ हजार दो सौ रुपये प्रति माह मिलेगी। उम्मीदवारों को official website Indian railways dot G O V dot in पर विजिट करना होगा। भारतीय शेयर बाजार में बढ़त देखने को मिली है। सेंसेक्स चार सौ बयासी अंक की तेजी के साथ इकहत्तर हजार पाँच सौ पचपन के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में भी एक सौ सत्ताईस अंकों की तेजी दिखाई दी और ये इक्कीस हजार सात सौ तैंतालीस के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के तीस शेयरों में पच्चीस में तेजी तो वहीं पांच में गिरावट देखने को मिली है। बैंकिंग और IT sectors में ज्यादा बढ़त रही। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए अठारह पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। एक अन्य खबर पर नजर डालें तो टाटा मोटर्स ने अपनी दो इलेक्ट्रिक कारों के दाम घटा दिए हैं। नेक्सॉन ईवी के प्राइस को एक लाख बीस हजार रुपए घटाया गया है तो वहीं टियागो ईवी के दामों में सत्तर हजार रुपए की कटौती की गई है। बैटरी की कीमतों में आई गिरावट का फायदा ग्राहकों को देने के लिए दाम कम किए गए हैं। वहीं टियागो का बेस मॉडल की बात करें तो सात लाख निन्यानवे हजार रुपए में आएगा। हालांकि कंपनी ने हाल ही में लॉन्च हुई पंच ईवी की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।